प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है दतिया जिले की चिट्ठी। आलेख मनोज गोस्वामी, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। दतिया में मानसून पहुँच गया है। यहाँ रुक रुक कर हो रही बारिश से मौसम में ठंडक घुल गई है। मौसम विभाग ने अब तक यहाँ अड़तीस मिलीमीटर बारिश दर्ज की है। दतिया जिले की औसत बारिश 870 मिलीमीटर है। पिछले साल यहाँ औसत आठ सौ बारह दशमलव एक छह मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी। दतिया जिला कृषि विज्ञान केन्द्र के प्रमुख डॉक्टर आर के एस तोमर ने बताया है कि जिले में जून के अंतिम और जुलाई के पहले सप्ताह में खरीफ सीजन की दलहन और तिलहन फसलों की बुआई शुरू हो जाएगी। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर जिला स्तरीय मुख्य कार्यक्रम स्टेडियम प्रांगण दतिया में आयोजित किया गया है। सबसे पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के संदेश का प्रसारण किया गया। कार्यक्रम के समापन पर कलेक्टर संजय कुमार ने सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बधाई दी। दतिया में अमृत योजना के तहत शहर में सीवर को ट्रीट करने के लिए सेवड़ा रोड पर ट्रीटमेंट प्लांट बनकर तैयार हो गया है। इसका उद्घाटन प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने किया। इस प्लांट की लागत अट्ठावन करोड़ रुपए है। इस प्लांट के बारे में दतिया नगर पालिका सीएमओ अनिल कुमार दुबे ने बताया कि पूरे शहर के सीवरेज का पानी इस प्लांट में पहुंचेगा, जिसे मशीनों द्वारा साफ किया जाएगा। साफ पानी को आसपास खेतों में किसानों को सिंचाई के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। दतिया जिले में त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचन और नगरीय निकायों के चुनाव के संबंध में उप जिला निर्वाचन अधिकारी कमलेश भार्गव ने बताया कि आज नाम वापस लेने की आखिरी तारीख है, जबकि छह जुलाई को प्रथम चरण के रूप में जिले की नगर पालिका परिषद दतिया और नगर परिषद बड़ौनी में मतदान होगा। तेरह जुलाई को द्वितीय चरण के रूप में जिले की नगर परिषद सेवड़ा, भांडेर और इंदरगढ़ में मतदान होगा। वहीं पंचायत चुनाव का मतदान दो चरण में होगा। प्रथम चरण में दतिया जनपद क्षेत्र में 25 जून को और दूसरा चरण 1 जुलाई भांडेर और सेवड़ा जनपद क्षेत्र में होगा। पहले चरण में कुल तीन सौ बयासी मतदान केन्द्रों पर दो लाख आठ हजार इक्कीस मतदाता मतदान करेंगे। दूसरे चरण में पांच सौ बारह मतदान केन्द्रों पर दो लाख बासठ हजार चौहत्तर मतदाता मतदान करेंगे। जिला पंचायत सदस्यों के निर्वाचन के लिए दस वार्डो में चुनाव लड़ रहे एक सौ सात उम्मीदवारों के लिए पांच लाख सत्रह हजार तीन सौ पचास मतपत्र छपने का कार्य दिया गया है, जबकि जनपद पंचायत दतिया के पंच पद के लिए ग्यारह हजार एक सौ सत्तर मतपत्र, सरपंच के लिए दो लाख तेईस हजार आठ सौ सत्तर मतपत्रों की छपाई का काम किया जा रहा है। जनपद पंचायत सदस्य के लिए दो लाख उनतीस हजार आठ सौ मतपत्र मुद्रित कराए जाएंगे। उन्होंने बताया कि प्रत्येक जनपद में पांच मतदान केन्द्रों को आदर्श मतदान केन्द्र के रूप में बनाया गया है।
मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित संयुक्त राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा और राज्य वन सेवा प्रारंभिक परीक्षा उन्नीस जून को जिले के नौ परीक्षा केन्द्रों पर दो पाली में आयोजित की गई। परीक्षा में कुल दो हजार आठ सौ चौंतीस परीक्षार्थियों ने पंजीयन कराया था, जिसमें दो हजार तैंतीस परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी और आठ सौ एक प्रत्याशी अनुपस्थित रहे। वहीं संघ लोक सेवा आयोग वर्ष 2021 में हुई परीक्षा में दतिया जिले को बड़ी उपलब्धि मिली है। दतिया के दो युवा मृदुल शिवहरे और भांडेर के पीयूष दुबे सफल हुए हैं। मृदुल को दो सौ सैंतालीसवीं और पीयूष को दो सौ नवासीवीं रैंक मिली है। मौसम के बदलते मिजाज के चलते जिला अस्पताल में ओपीडी में आने वाले मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। प्रतिदिन ओपीडी में पहुंचने वाले मरीजों की संख्या छह सौ पचहत्तर पर पहुंच गई है। इसमें तेईस फीसदी मरीज पेट दर्द, उल्टी दस्त और बुखार की शिकायत लेकर पहुंच रहे हैं। जिले में डेंगू के पांच मरीज भी मिल चुके हैं। जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्टर जयंत प्रताप सिंह यादव के निर्देश में मलेरिया टीम ने दतिया की गलियों में मौसम को देखते हुए नालियों में मच्छर रोधी दवा का छिड़काव किया। दतिया जिला जेल में हाल ही में विधिक साक्षरता शिविर आयोजित किया गया। दतिया जिले की विधानसभा भांडेर में सौर ऊर्जा प्लांट का काम अब शुरू हो सकेगा। सरकार ने 700 करोड़ के इस प्रोजेक्ट पर मुहर लगा दी है। दतिया जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।